अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, उस घंटी की बटन भी दबाइए।
उन्होंने जंगलों के माध्यम से यात्रा की और पहाड़ और अंत में रेगिस्तान में पहुंच गए। जैसे ही वे रेगिस्तान से गुजरे, कुछ दूर चलने के बाद उन्होंने देखा कि एक बूढ़ा आदमी भूख से थककर बेहोश पड़ा था। जब तीन दोस्तों ने खाने के लिए खोज रहे थे, तब एक छोटा गड्ढा में पानी दिखा। वो पानी लेकर उन्होंने उसके चेहरे पर पानी छिड़के मारे और उसे पीने के लिए कुछ पानी दिया। बूढ़ा ने धीरे से आंखें खोली। उन्होंने भूख के बड़े दर्द में थे। वहाँ कोई खाना नहीं था। सेम ने कहा, मैं आपकी भूख को मिटा सकता हूँ या नहीं, मुझे वो पता नहीं है, लेकिन आप मुझे खा सकते हैं। ये सुनकर दोनों दोस्त को क्या करना है पता नहीं था। वे अपनी दोस्त की जान गंवाने और भूख से मर रहे एक बूढ़े आदमी के बीच भ्रमित थे। चूंकि बूढ़े के पास और कोई रास्ता नहीं था, इसीलिए उसने सेम को खाना शुरू कर दिया। जैसे ही उसने सेम को काटा, एक रेगिस्तानी परी ढील से उज्जवल प्रकाश के साथ उभरा। रेगिस्तान परी ने उस आदमी को एक प्लेट भर के खाना दिया। उसने सेम को गिरा दिया और जल्दी जल्दी खाना खाने शुरू कर दिया। क्योंकि सेम आधी कटी हुई हालत में थी, ये अनाड़ी रूप से खड़ा हो गया। सेम से रेगिस्तान परी ने कहा, सेम, चूंकि आपने अपनी जीवन की उपेक्षा की और बूढ़े आदमी का मदद किया, मैं तुम्हें अमरता का वरदान दे रहा हूँ। तुम कभी कम नहीं होगी। कई लोगों की भूख मिटाओ। ये बोलकर वरदान दिया और सेम को उसके मूल रूप में वापस कर दिया। अपनी दोस्त की बात सुनकर खुश थे कि उसकी जीवन बच गया और उसे एक वरदान भी मिला। चिंगारी और उसके दोस्तों ने खुशी खुशी अपनी यात्रा फिर से शुरू की। सेम और उसके दोस्तों ने खुशी खुशी कई जगह में यात्रा की। उन्होंने कई लोगों की मदद की। वे एक दूसरे के करीब महसूस करते थे। उन्होंने नदियों, जंगलों, पहाड़ों और रेगिस्तानों को पार किया और वे एक गांव में पहुंच गए। मैं आप दोनों को अपने दोस्त के रूप में पाकर बहुत खुशकिस्मत महसूस करता हूँ। हम भी ऐसे ही महसूस करते हैं। दूसरों की मदद करने की हमारी सोच आम है। जब वे गांव पहुंचे तो समय सात बज गया। हम कितने भाग्यशाली हैं। अंधेरा हो गया है। क्या हम यहाँ रात बिता सकते हैं और कल फिर से शुरू करते हैं हमारी यात्रा?
अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, उस घंटी की बटन भी दबाइए।